सो, आज के इस वीडियो में हम जैक की life story, Jack face reveal की डेट एंड जैक के जैसे अदर म्यूट कैरेक्टर्स के बारे में बात करेंगे। वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, सो प्लीज वीडियो को पूरा देखना। ओके, तो वीडियो शुरू करते हैं जैक की लाइफ स्टोरी से। तो जैसे कि हम माइनक्राफ्ट खेलते हैं एंड बहुत से सर्वर ज्वाइन करते हैं और कभी कभी ये सोचते हैं कि काश किसी सर्वर में कोई यूट्यूबर मिल जाए जिससे कि हम उससे बात कर सकें या उसकी एस एम पी ज्वाइन कर लें या फिर वो अपने वीडियो में हमें फीचर करे। बट सबकी इतनी अच्छी किस्मत नहीं होती है, लेकिन अपने जैकुला द ड्रैकुला की डेस्टिनी काफी अच्छी थी जिसकी स्काई ब्लॉक में फ्लीट भाई से मुलाकात हुई।
तो गाइस मैंने जितना भी था सामान हमें खरीदना था वो सारा का सारा ले लिया और अब चलो निकलते हैं यहाँ पर। हैं Jack Bhaiya, अबे लाइन में खड़े हो, मुंह में थोड़ा ना घुस जाओगे आदमी के यार, अजीब आदमी। यूट्यूबर भैया स्काई ब्लॉक सिखा दो। लग तो नया प्लेयर ही रहा है, हिंदी भी आती है, मतलब कि इंडिया का ही है। माइनक्राफ्ट आता है भाई, ये पक्का नया प्लेयर है भाई, नीचे देख के पता नहीं क्या सोच रहा है भाई ये। हाँ हाँ माइनक्राफ्ट आता है, बस स्काई ब्लॉक पहली बार आया है। स्काई ब्लॉक में नए आए हो, आजा मेरे पीछे पीछे, देख के सीख जाएगा। <laughs> भाई हमारे साथ बहुत सारे लोगों ने मजे लिए ना भाई, आज देखो तुम लोग भाई, मैं अब इसको देखो भाई, मैं अपना पर्सनल गुलाम बना के गोल गोल घुमाऊंगा देखो।
और जब फ्लीट भाई ने जैक के साथ माइनक्राफ्ट खेला तो उनको वो बहुत ही फनी लगा, जिसकी वजह से उनको ये थॉट आया कि जैक को अपने वीडियो में फीचर करना चाहिए जिससे वीडियो और भी इंटरेस्टिंग एंड फनी हो जाएगा। उसके बाद जैक के साथ फर्स्ट वीडियो अपलोड किया और उस वीडियो पर ऑडियंस का अनबिलीवेबल सपोर्ट मिला, जिसको देखकर फ्लीट भाई ने जैक को मैक्सिमम वीडियोस में फीचर करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद जैक के साथ one blog and other series start की और सभी सीरीज हिट रही, इसलिए प्रेजेंट में भी फ्लीट भाई जैक को अपनी सभी वीडियोस एंड सीरीज में फीचर करते हैं। एंड जैक प्रेजेंट में इंडिया का one of the most popular mute character है जिसकी इतनी ज्यादा फॉलोइंग है। अगर आज जैक अपना पर्सनल चैनल ओपन कर ले तो उसके हंड्रेड के सब्सक्राइबर तो एक दिन में ही हो जाएंगे। तो मैं कहना ये चाहता हूँ कि अगर हम जैक की फैन फॉलोइंग को देखें तो जैक किसी सेलिब्रिटी से कम नहीं है। तो जैक की इस स्टोरी में हमने ये देखा कि जैक कैसे फ्लीट भाई से मिलने के बाद एक नॉर्मल माइनक्राफ्ट प्लेयर से एक स्टार बन गया, जिसका फेस देखने के लिए उसके लाखों फैंस एक्साइटेड हैं। सो अब फेस की बात आई है तो जैक का फेस रिवील कब होगा इस पर भी बात कर लेते हैं। तो जैक फेस रिवील की एग्जैक्ट डेट बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि फ्लीट भाई जैक का फेस रिवील क्यों नहीं कर रहे हैं, तो इसका रीजन मैंने अपने इस वीडियो में बताया है। तो इस वीडियो की एक छोटी सी क्लिप आप देखो, उसके बाद फेस रिवील की एग्जैक्ट डेट के बारे में बात करेंगे।
ये अभी जैक के फेस एंड वॉइस रिवील में डिले होने के रीजंस के बारे में बात कर लेते हैं कि फ्लीट भाई जैक का फेस एंड वॉइस रिवील करने में देरी क्यों कर रहे हैं। तो उसका रीजन ये है कि हम जैक को एक naughty cute and funny kids की तरह देखते हैं। आई I mean mean, हमारी एक्सपेक्टेशन ये है कि जैक एक किड है और वो बहुत ही स्वीट क्यूट एंड नोटी है, बट वहीं जैक का फेस रिवील होने पर वो कोई किड या चौदह पंद्रह साल का बॉय ना होकर बीस पच्चीस साल का बॉय या मैन निकले तो हो सकता है कि ऑडियंस को जैक को देखने में इतना इंटरेस्ट ना रहे और फ्लीट भाई के चैनल पर जो जैक की ऑडियंस है वो वीडियोस देखना बंद कर दे, जिससे फ्लीट भाई की व्यूअरशिप कम हो जाएगी। तो यही रीजन है कि फ्लीट भाई जैक का फेस एंड वॉइस रिवील करने में डिले कर रहे हैं। तो देखा आपने फ्लीट भाई क्यों और कैसे जैक के फेस रिवील में डिले कर रहे हैं। बाकी एग्जैक्ट डेट तो मैं नहीं बता सकता because जो फ्लीट भाई चाहेंगे तभी होगा जैक का फेस रिवील और फ्लीट भाई ऐसा कभी नहीं करना चाहेंगे। बट क्यों, तो इसका रीजन मैंने पहले ही बता दिया है। बाकी ऑडियंस की बहुत ज्यादा डिमांड होने की वजह से Anshu Bisht चैनल पर टेन मिलियन सब्स कंप्लीट होने पर फ्लीट भाई जैक का फेस रिवील कर सकते हैं। अब बात करते हैं जैक के जैसे अदर म्यूट कैरेक्टर्स की। तो सबसे पहले आप जैक और फ्लीट भाई की ये क्लिप देखो जिसमें उन्होंने जैक के जैसे म्यूट कैरेक्टर्स के बारे में बात की है।
भाई जैक लोगों को इतना पसंद आ गया कि सब एक एक जैक लेके घूम रहे हैं अब भाई। <laughs> जब से मैं जैक को मुझे समझ गया जब से मैं जैक को लेके आया हूँ अपने माइनक्राफ्ट में, लिटरली भाई सबके पास एक एक जैक आ गया कहीं से भाई। अब मेरे को नहीं पता वो कहाँ से आया, लेकिन सबके पास एक एक जैक आ गया। तुम समझ रहे हो मेरी बात? चलो चल।
Another one.
One piece, हाँ ये देख रहे हो, वन पीस देख रहा है आजकल, इसका मतलब लॉर्ड जैकनेस वन पीस। हाँ अच्छा, ओनली वन पीस वाला तो नहीं कह रहा है? अच्छा समझ गया समझ गया। नहीं नहीं मार्केट में कॉपी तो है ही तेरे, ऐसा कुछ नहीं है भाई। लॉर्ड जैकनेस वन पीस। भैया हर मास्टरपीस की एक सस्ती कॉपी होती है। कॉपी की स्पेलिंग तो सीख ले पहले, कॉपी वाले। कैपी लिख रहा है, कैपी बारह, मेरी तो तीन चार है, तो तू क्या हुआ फिर, मास्टर ब्लास्टर पीस।
ओके, तो सबसे पहले हम बात करेंगे हिमलैंड्स के म्यूट कैरेक्टर नूबड़ा जी की, because कुछ लोग नूबड़ा जी को भी जैक की कॉपी बोलते हैं, बट नूबड़ा जी जैक की कॉपी नहीं है, ये मैं बोल रहा हूँ because Jack बात करता है, I mean Jack typing करता है, लेकिन नूबड़ा जी ऐसा कुछ नहीं करते और वो ओनली हिमलैंड्स में देखने को मिलते हैं। भाई स्मार्टी भाई नूबड़ा जी को ज्यादा वीडियोस में भी फीचर नहीं करते हैं। तो ये हो गई नूबड़ा जी की बात। भाई हिमलैंड्स में एक और म्यूट कैरेक्टर है और वो है क्वीन जैस्मिन, और जैस्मिन थोड़ी सी जैक जैसी है because वो टाइपिंग करती है, फन करती है एंड स्मार्टी भाई ने जैस्मिन के साथ वन ब्लॉक सीरीज भी स्टार्ट की थी, तो जैस्मिन को हम जैक से इंस्पायर्ड बोल सकते हैं। बस डिफरेंस इतना है कि जैस्मिन और स्मार्टी थोड़ी जी एम बी एम वाली बातचीत करते हैं। एग्जाम्पल के लिए आप ये क्लिप देख सकते हो।
स्मार्टी जी आप बहुत हैंडसम लग रहे हो। अरे नहीं यार ऐसा मत बोलो यार, शक्ल देखो मेरी भाई, मास्क लगा के, मास्क के पीछे शक्ल छुपानी पड़ती है मेरे को यार, ऐसा मत बोलो यार, मेरे को शर्म आ रही है। क्वीन जैस्मिन जी आप हमारी क्वीन हो यार, मैं तो नहीं देखूंगा आपके साथ, मेरे को बहुत शर्म आ रही है एक्चुअली में। जैस्मिन काफी ज्यादा क्यूट है यार, बहुत ज्यादा। अगर तुम लोगों को जैस्मिन जी क्यूट लगी तो भाई लाइक एम कंप्लीट करो गाइस।
वहीं जैकुला कुछ ना कुछ उल्टी सीधी हरकतें करके फ्लीट भाई को परेशान करता रहता है।
एक्स देना अपनी लड़की काट।
लेकिन एक सेकंड।
भैया एक्स देना अपनी लड़की काट।
लेकिन लौंडा यहाँ नहीं रुकता।
तू क्या चाहता है, मतलब क्या चाहता है तू, है? तू तो बच जाएगा। क्या चाहता है एक्स आप?
नाउ बात करते हैं ईशान भाई के डोमेन की, जो थोड़ा सा जैक जैसा ही है। एंड ईशान भाई ने उसको अपनी वन ब्लॉग सीरीज में इंट्रोड्यूस किया था, जिसकी वजह से ऑडियंस ने ईशान भाई के वीडियोस पर डोमेन जैक की कॉपी है इससे रिलेटेड बहुत से कमेंट्स किए थे। देन ईशान भाई ने इसका क्लेरिफिकेशन दिया था कि डोमेन जैक की कॉपी नहीं है। एंड वीडियो में एक कमेंट करके पिन कर दिया, जिसमें उन्होंने लिखा काफी लोगों को कंफ्यूजन दिख रहा है कि डोमेन किस पे बेस्ड है, ये एक्चुअली हीरो ब्रांड SMP के एंड बेबी पे बेस्ड है, जो पोटेटोज को लेके कुछ चीजें देता है, जिसका आइडिया उज्जवल भाई, मैं, रोनी, स्मार्टी और बाकी अदर मेंबर्स ने लाया था। तो ईशान भाई का डोमेन किससे इंस्पायर है, इसको लेकर आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। नाउ बात करते हैं रोनी भाई के गोटिया की। तो गोटिया भी थोड़ा बहुत जैक जैसा ही है, बट यार हम सभी म्यूट करेक्टर्स को जैक की कॉपी तो नहीं बोल सकते, बिकॉज अगर क्रिएटर्स जैक जैसा म्यूट करेक्टर अपनी वीडियो या सीरीज में इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो वो हमें एंटरटेनिंग करना चाहते हैं, इसीलिए तो वो ऐसा करेक्टर लेकर आते हैं जिससे वीडियो थोड़ा फनी और एंटरटेनिंग हो जाए और हमें वीडियो देखने में ज्यादा मजा आए एंड हम वीडियो को एंजॉय कर सकें। इसलिए अब किसी भी म्यूट करेक्टर को हेट देने से पहले मेरी इन बातों को याद रखना एंड किसी को हेट मत देना। तो यही थी आज की वीडियो एंड आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.